So hello student, welcome to Satyadhi Sharma classes. मैं श्रुति त्रिपाठी सत्याधी शर्मा क्लासेस के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो जैसा कि हम प्रीवियस ईयर के कुछ कांस्टेबल के जो साइंस के आए हुए क्वेश्चन हैं उनको सॉल्व कर रहे हैं, तो उसी सीक्वेंस में आज हम कुछ और प्रश्नों को लेंगे। तो सभी लोग जल्दी से जुड़ जाइए, लिंक को शेयर कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हो तो उसको Subscribe कर लीजिएगा। गुड आफ्टरनून, राम राम, जय श्री राम। और आज मैंने प्रयास किया था कि थोड़ा और जल्दी आ जाऊं, तुम लोग कहते हो कि हम लोग तो टाइम से आ जाते हैं मैम, आप ही लेट आती हैं, तो आज मैंने थोड़ा सा ट्राई किया। आई होप, uh, कंपेरेटिवली रोज से थोड़ा और जल्दी होगा, और जल्दी करने का प्रयास करेंगे, बट, uh, uh, आप लोग भी टाइम से आ जाया करिए। तो आज के क्वेश्चन, uh, कुछ लेंगे हम और आज कुछ नए, uh, और टॉपिक को जानेंगे, किन टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, और ये भी देखेंगे कौन से टॉपिक कंटिन्यूअसली रिवाइज हो रहे हैं और उनमें हम ज़्यादा ध्यान देंगे। साथ में जो नए क्वेश्चन आपको मिलेंगे उनके आसपास और कौन सी रिलेटेड बातें हैं जो आपसे पूछी जा सकती हैं, उन सबको भी हम देखेंगे। जय महाकाल, हेलो, जय श्री राम। ओके, तो स्टार्ट करें, आज के कुछ प्रश्नों को लेते हैं और तब तक धीरे-धीरे और कुछ लोग जुड़ रहे होंगे, पर हम लोग स्टार्ट कर देते हैं, कुछ प्रश्नों को लेना शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है आपके सामने ये, दूध एक खाली स्थान है। Milk is a fill in the blanks, matter, mixture, element या एटम। बताइए दूध क्या है, पदार्थ, मिश्रण, तत्व या परमाणु। और पहला प्रश्न जो है वो, अ, इजी है। जी बिल्कुल, आज मैं टाइम पर आ गई। <laughs> चलिए तो आंसर करना शुरू करिए। राधे राधे, गुड आफ्टरनून। ओके, तो आपके सामने जो पहला प्रश्न है उसका कुछ लोगों ने आंसर किया ऑप्शन बी, जय महाकाल। ओके, तो देखिए बहुत सारे लोग आंसर बी चूज कर रहे हैं और इजी क्वेश्चन है, इसका सही आंसर एग्जैक्टली ऑप्शन बी यानी कि मिश्रण होगा। देखिए पदार्थ, पदार्थ में तो बहुत सारी चीजें आ जाती, पर ज्यादा क्लोजेस्ट आंसर यानी ज्यादा सटीक आंसर इसका क्या होगा, मिश्रण कहलाएगा। अ, पदार्थ तो हर एक चीज हो, चाहे तत्व हो, यौगिक हो, मिश्रण हो, हर कुछ पदार्थ ही कहलाता है। तत्व कहलाएगा नहीं क्योंकि बहुत सारे इसमें कं-, अ, कंपोनेंट मिले हुए होते हैं और एटम होगा नहीं। तो हमारा सही आंसर क्या है, मिक्सचर। ओके, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने ये, हृदय में दो निचले कक्षों को खाली स्थान कहा जाता है। The two lower chambers in the heart are called fill in the blanks. Uh, atria यानी कि आलिंद, पल्मोनरी वेन यानी कि फुफ्फुसी सिरा, निलय यानी कि वेंट्रिकल्स या महाधमनी यानी कि अयोटा। अच्छा क्वेश्चन है, सरल सा प्रश्न है। अगर आपने हृदय के आकार की को या हृदय की संरचना को सामान्य स्तर पे पढ़ा होगा तो निश्चित तौर पे आप सभी इसका सही आंसर कर पाएंगे। Radhe Radhe. It's not good evening, it's, uh, good afternoon. Okay, uh, ठीक है, तो ओके, तो बहुत सारे लोगों ने आंसर कर दिया है, ऑप्शन सी चूज कर रहे हैं। और, अ, आई थिंक आप लोगों ने हृदय के बारे में एक बेसिक बातें समझी होंगी। देखिए हृदय के बारे में थोड़ा सा आपको कुछ चीज़ें बता देती हूँ। जैसे कि अगर हृदय की संरचना की हम बात करते हैं तो हृदय की संरचना में आपको कुछ इस तरीके से, अ, चार कोष्ठक देखने को मिलते हैं। ऊपर के दो आलिंद कहलाते हैं और नीचे के दो कोष्ठक निलय कहलाते हैं, यानी फोर चैम्बर्ड होता है हृदय, फोर चैम्बर्ड होता है। और इसमें जो राइट हिस्सा होता है वो ये वाला होता है और लेफ्ट हिस्सा ये वाला, यानी आप अपने ही हृदय को इमेजिन करेंगे तो वो एग्जैक्टली मेरा राइट मेरे हैंड का राइट मेरे हृदय का भी राइट होगा और मेरा लेफ्ट मेरे हृदय में भी लेफ्ट होगा। बट जब मैं इसको ड्रॉ करूँगी पेन पर, अ, बोर्ड में या फिर कॉपी में, तो वहाँ पर मिरर इमेज आएगी। इसलिए जब मैं इसको ड्रॉ करती हूँ तो अपने राइट पेन से जब ड्रॉ कर रही लिख रही होती हूँ तो वहाँ पर लेफ्ट लिखती हूँ और लेफ्ट जगह पर मैं राइट लिखती हूँ। तो ये होता है कुछ जहाँ पर ऊपरी आलिंद और नीचे निलय होते हैं। हमारा सही आंसर था ऑप्शन सी निलय। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं और अगला प्रश्न है आपके सामने ये, मुख्य, अ, मुख्यतः वर्ष, अ, खाली स्थान वर्ष की आयु में मासिक धर्म चक्र बंद हो जाता है। Generally at fill in the blanks years, uh, of age the menstrual cycle stops. 30 to 35, 45 to 50, 25 to 29, 35 to 40। Reproductive system, अ, जो आपका पार्ट है यानी कि प्रजनन तंत्र, उससे ये क्वेश्चन आया हुआ है। और, अ, थोड़ा सा इसमें ऑप्शन जो दिए गए हैं आई थिंक इतना इसको खूब टफ नहीं बनाया गया है, इजी है आपको एलिमिनेट करना। तो आंसर करिए क्या सही आंसर हो सकता है। अ, मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टॉप होने को मीनोपॉज भी कहते हैं, तो, अ, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो क्या आंसर हो सकता है बताइए। ओके, तो बहुत सारे लोगों ने ऑप्शन बी चूज किया है। Exactly the right answer is option B, 45 से 50 वर्ष। अ, मीनोपॉज बंद होने के बाद कोई महिला प्रजनन में सक्षम नहीं रह जाती। चलिए मीनोपॉज स्टार्ट होने के बाद यानी कि कह सकते हैं मासिक धर्म बंद होने के बाद। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने ये, निम्नलिखित में से कौन रोगजनकों के संचरण की प्रत्यक्ष विधि है? Which of the following is a direct method of transmission of pathogens? दूषित रक्त के संपर्क में आना, फोमाइट जैसा बिस्तर, मच्छरों की तरह वेक्टर या मक्खियों की तरह वाहक। चलिए क्या लगता है आपको इसमें क्या आंसर होगा इसका? रोगजनकों के संचरण की प्रत्यक्ष विधि क्या हो सकती है बताइए। अगला प्रश्न आ चुका है और जल्दी से एक बार सभी लोग लिंक को शेयर कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। और, अ, हम काफी समय से क्वेश्चन ये सारे लेकर आ रहे हैं, तो आई होप ये आपके लिए काफी हेल्पफुल हो, अ, साबित हो रहे हों।
चलिए, तो बहुत सारे लोग ऑप्शन बी चूज कर रहे हैं, कुछ लोग ऑप्शन डी चूज कर रहे हैं, कुछ लोग ऑप्शन ए चूज कर रहे हैं। बहुत ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। देखो इसमें कुछ लोग हो सकता है फोमाइट जैसा बिस्तर देखकर ये हिंदी में ट्रांसलेशन गलत किया गया है। Fomite is a passive vector, तो इसमें बहुत, बहुत मत जाओ, ये थोड़ा सा टिपिकल बनाने के लिए या कंफ्यूज करने के लिए ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर पूछा है कि कौन सा रोगजनकों के संचरण की प्रत्यक्ष विधि है, तो प्रत्यक्ष विधि है कि कोई दूसरे रक्त के संपर्क में डायरेक्ट आ जाए। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर कोई व्यक्ति बीमार है तो उसके रक्त में उसके वायरस, जीवाणु, विषाणु जो कुछ भी होंगे ये पाए जाएंगे। तो अगर उस रक्त के हम डायरेक्ट संपर्क में आ रहे हैं, किसी माध्यम से वो हमारे अंदर चला गया या हमारे किसी घाव में लग गया या किसी माध्यम से भी वो रक्त हमारे शरीर में जाएगा तो रोग उत्पन्न करेगा। तो रोगजनक के संचरण की प्रत्यक्ष विधि केवल यही होगी, ना कि ये। यहाँ पर फोमाइट जो है वो भी एक वेक्टर है, तो याद रखिएगा, चाहे वेक्टर मतलब वाहक, तो फोमाइट हो या फिर मच्छर हो या फिर मक्खी हो, ये सब वाहक है, यानी कि ये मीडिए मीडिएटर है। इनके शरीर के माध्यम से या इनमें होकर कोई जीवाणु विषाणु किसी इंसान में पहुंचता और रोग उत्पन्न करता है। पर दूसरे तरफ तो है ये डायरेक्ट कोई वाहक नहीं है, इसके में डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में आएंगे और रोग, रोग हो जाएगा। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए दूसरे तख्त के कॉन्टेक्ट में आना। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। बहुत कंफ्यूज मत हुआ करो ऐसे ऑप्शन देख के, जो सबसे सटीक लगे सरल वे में पहले समझने की कोशिश किया करो। आ, अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये, निम्नलिखित में से कौन अनुचित आ, कौन अनुचित स्वच्छता के कारण होने वाली बीमारियों के रोकथाम कर सकता है? Which one of uh, which of the following can be prevention uh, of diseases due to improper sanitation? और ऑप्शन है आपके ये, इसके आंसर भी आ चुके हैं, हालांकि आसान क्वेश्चन था, थोड़ा सा इसमें टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, अरेंजमेंट में दिक्कत है। खैर प्रश्न सरल है तो इसके बारे में डिस्कस ही कर लेते हैं क्योंकि आंसर ही आपको शो हो चुका है। तो भोजन के दूषित होने पर कड़ी निगरानी रखा। देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया है, कौन सा अनुचित स्वच्छता, यानी कि अगर हम कैसा इम्प्रॉपर सैनिटेशन करते हैं, साफ सफाई अच्छे से नहीं रखते हैं, तो हमको होने वाली बीमारियों की अनुचित अनुचित स्वच्छता का एक उदाहरण हो सकता है, जिससे कि हमको दूषित होने पर अगर हम कड़ी निगरानी रखेंगे, यानी उसको दूषित नहीं होने देंगे, तो बेसिकली क्या होगा, ये अनुचित स्वच्छता नहीं होगी वहां पर, मतलब साफ सफाई रहेगी। तो क्वेश्चन को थोड़ा सा टिपिकल बना दिया गया है शब्दों के माध्यम से, ऑप्शन और आंसर को अगर मैं मैच करूं या फिर क्वेश्चन से मैच करना चाहूं तो थोड़ा सा शब्दों को, सेंटेंस को वो ज़्यादा क्लिष्ट कर चुका है घुमा फिरा के, बट इसमें आसान समझ पर आधारित है। हमारा आंसर जो होगा वो भोजन की स्वच्छता पर कड़ी निगरानी रखना, यानी उसको दूषित होने से बचाना, ये सही आंसर होगा। चलिए इसमें चूंकि ऑप्शन दिख चुका है तो आगे बढ़ जाते हैं, अगला प्रश्न ले लेते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने ये, कामला किसका दूसरा नाम है? Icterus is another name of. अच्छा क्वेश्चन है, नई चीज कुछ आप जानेंगे, बताइए किसका नाम होगा ये दूसरा? टाइफॉइड, कॉलरा या हंता वायरस फीवर या हंट वायरस नहीं हंता वायरस या फिर जॉइंडिस यानी कि पीलिया। बताइए, इसको इंग्लिश में याद रखिएगा, ये कामला हिंदी में तो मैंने नहीं सुना, इंग्लिश में जरूर मैंने भी सुना है इसको। तो ये आइसीटेरस जो होता है, I C T E R U S, ये किस बीमारी का दूसरा नाम है बताइए। Good afternoon. चलिए अगला प्रश्न आ चुका है, कुछ लोग ऑप्शन सी चूज कर रहे हैं। ओके, ज्यादातर लोग ऑप्शन सी चूज कर रहे हैं, देख लेते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। आप लोगों ने हंता वायरस देखा, थोड़ा नया सा लगा तो लगा चलो यही लगा देते। ये आप लोग की नोन, जो आप लोग बहुत अच्छे जानते हैं वही बीमारी है, यानी कि पीलिया। पीलिया को ही आईसीटेरस कहते हैं। और ये नाम आप लोग अगर नहीं जानते थे इसके पहले तो प्लीज नोट डाउन, नई चीज कुछ आपने जानी, काफी अच्छी है कि पीलिया को हम आईसीटेरस भी कहते हैं। और इंग्लिश नाम इसका लिख देना क्योंकि हिंदी में भले ही कोई वहां पर मिस्टेक हो जाए। जी टेक्निकल टर्म है जॉइंडिस, बट ये भी इसका एक नाम है तो याद रखिएगा ये नाम। जॉइंडिस में बेसिकली होता क्या पीलिया में, जो हमारे शरीर में पीले वर्णक होते हैं यानी कि येलो पिगमेंट्स होते हैं, बिलीरुबिन बिलीवर्डिन जो हमारे बाइल जूस यानी कि पित्त रस में पाए जाते हैं, इनकी संख्या बढ़ जाती है, इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि ब्लड और टिश्यूज़ में इनका डिपोजिशन होने लगता है, तो वो अंग ऑर्गन जो है वो पीले दिखने लगते हैं और यही होता है जॉइंडिस। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, इसको नोट डाउन कर लेना जरूर एक बार। आईसी टेरस कहते हैं पीलिया को, जॉइंडिस को इस नाम से भी जानते हैं। और अगला प्रश्न है आपके सामने ये, कौन सी गतिविधि हमारे शरीर की शारीरिक फिटनेस को बढ़ा सकती है? Which activity can increase the physical fitness of our body? Skating, driving, व्यायाम यानी एक्सरसाइज या भोजन, ईटिंग। बताइए। अच्छा क्वेश्चन है, सरल सा प्रश्न है, फ्री के नंबर हैं, गलत नहीं करोगे आई होप। जी बिल्कुल पहली बार सुना होगा, इसीलिए मैंने बोला नोट डाउन कर लेना। कई चीजें अभी आप नहीं जानते होंगे, नई नई चीजें मिलती रहती है, बस उनको क्या करना है, अपने ज्ञान में वृद्धि करना है, उनको एड ऑन करते हुए चलना है। चलिए अगला प्रश्न आ चुका है, आंसर करिए, क्या होगा सही आंसर? ओके, तो बहुत सारे लोगों ने ऑप्शन सी चूज किया है और without any doubt option C is the right answer. इसमें कोई दो राय नहीं है कि व्यायाम ही हमारे शरीर की शारीरिक फिटनेस को बढ़ाते हैं। हिंदी में भी शारीरिक फिटनेस लिखा हुआ, वाह। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न आपके सामने ये, एक आवेशित वस्तु द्वारा दूसरे पर लगने वाले बल को कहते हैं। The force which is exerted by one charged object on another is known as विद्युत बल, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स यानी गुरुत्वाकर्षण बल, फ्रिक्शन या चुंबकीय बल यानी कि मैग्नेटिक फोर्स। अच्छे प्रश्न है, एक आध दो नई चीजें आपको पता चली और आगे भी पता चलेंगी, उनको भी नोट डाउन कर लीजिएगा।
<laughs> एक्सरसाइज व्यायाम होता है, लिखा तो हुआ था सामने एक्सरसाइज। चलिए, तो बहुत सारे लोगों ने ऑप्शन बी चूज किया है, कुछ लोग ऑप्शन ए चूज कर रहे हैं। ओके, इसका आंसर देना शुरू करिए, क्या होगा? तो ऑप्शन डी भी चूज कर रहे हैं, ग्रेविटी कहते हैं, ए कुछ लोग चूज कर रहे हैं। मिले जुले से आप लोग के आंसर आ रहे हैं, ये एक्सपेक्टेड नहीं था मुझे कि आप लोग इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं। थोड़ा क्वेश्चन पे ध्यान देना, पहला ही शब्द आपको हिंट दे रहा है। फ्रिक्शनल कैसे हो सकता है? बी डी ए, चलो बहुत ज्यादा कंफ्यूज दिख रहे हो। अरे बहुत सरल है, विद्युत बल कहेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है आवेशित वस्तु, आवेशित वस्तु है अगर, तो विद्युत, यहाँ पर जो विद्युत इलेक्ट्रोस्टैटिक, ये भी एक तरीके का फोर्स होता है जो दो आवेशित वस्तुओं के बीच में लगता है, तभी तो वो आपस में एक दूसरे से एक दूसरे की ओर खिंचती हैं। या कोई व्यक्ति अगर इलेक्ट्रिक वायर को पकड़ लेता है तो क्यों उसकी ओर खिंच जाता है? इसी बल के, बल के कारण, जिसमें थोड़ा बहुत मैग्नेटिज्म भी जनरेट हो जाता है, but electrostatic force is only, कह सकते हो मुख्य रूप से, यानी कि uh, ये ज्यादा रिस्पॉन्सिबल होता है जब कोई तार हम पकड़ते हैं और चिपकते हैं तो। तो समझे, ये इलेक्ट्रोस्टैटिक भी फोर्स होता है जो कि आवेशित वस्तुओं के बीच लगता है, वो एक दूसरे को क्या करती हैं, आवेशित एक दूसरे की ओर आकर्षित करती हैं। तो हमारा सही आंसर है ऑप्शन बी। देखो बहुत सोचने की आवश्यकता नहीं था, आवेशित वस्तु लिखा हुआ था और electrostatic is a kind of force. So the right answer is option A, विद्युत बल, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। इसमें कंफ्यूज मत होना, थोड़ा क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लिया करो। जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं और कंफ्यूज होने लगो तो दो तीन बार क्वेश्चन पढ़ा करो। और कई बार हम फ्लो में क्वेश्चन पढ़ते हैं तो हिंट नहीं। आपके सामने जो क्वेश्चन है वो ये है कि निम्न में से कौन जैव विविधता के विभिन्न स्तरों के बारे में गलत है। Which one of the following is the wrong about different levels of biodiversity? अनुवांशिक विविधता यानी जेनेटिक डाइवर्सिटी, इकोसिस्टम डाइवर्सिटी यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र विविधता, स्पीसीज डाइवर्सिटी यानी कि प्रजाति विविधता, या पारिस्थितिकी विविधता यानी कि इकोलॉजी डाइवर्सिटी। बताइए क्या सही आंसर होगा? यहाँ पर अगर आपने बायोडाइवर्सिटी पढ़ी होगी तो तीन प्रकार की बायोडाइवर्सिटी यानी कि तीन प्रकार होते हैं जैव विविधता के, जिसके आधार पर हम जीवों को डिवाइड कर सकते हैं। तो वो तीन आधार कौन से होते हैं, अगर आप वो तीनों जानते हैं तो चौथा कौन सा नहीं होगा वो आप जान सकते हैं। और आई होप आप ऑप्शन बी और डी में कंफ्यूज हो रहे होंगे, सोचने की कोशिश करिए क्या सही आंसर हो सकता है। चलिए अगला प्रश्न आ चुका है, थोड़ा सा सोचिए, आंसर करिए। अगर आपने जैव विविधता या पर्यावरण नहीं पढ़ा है तो पर्यावरण में कुछ टॉपिक जो है उनको बेसिक लेवल पे पढ़ के जाइएगा, जैसे अलग अलग कन्वेंशन हुए हैं वो पढ़ लीजिएगा, प्रदूषण अधिनियम जो संबंधित है उनकी सन पढ़ लीजिएगा, किस वर्ष में आए हैं वो अधिनियम। और इसके अलावा <clears throat> बायोडाइवर्सिटी वाले टॉपिक में कुछ मुख्य चीज़ें होती हैं, पिरामिड्स पढ़ लीजिएगा, भार का और संख्या का और ऊर्जा का। तो ये कुछ टॉपिक्स हैं जो आपको आई थिंक रिवाइज करने की जरूरत है और जरूर से रिवाइज करके जाइएगा, ठीक है। नोट डाउन कर लेना इनको। चलो, तो बहुत सारे लोगों ने ऑप्शन देना शुरू कर दिया है, कुछ लोग ऑप्शन डी चूज कर रहे हैं, आ, कुछ लोग ऑप्शन सी चूज कर रहे हैं, कुछ बी चूज कर रहे हैं, कुछ ए भी चूज कर रहे हैं। ओके, चलिए, तो थोड़ा सा मिले जुले से आप लोग के उत्तर हैं। शायद आप लोगों ने बायोडाइवर्सिटी नहीं पढ़ा है तो नोट डाउन करो, बायोडाइवर्सिटी पढ़ के जाना, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एटलीस्ट उसमें विविधता और थोड़ी बहुत जो कार्बन फुटप्रिंट जो होते हैं और ये सारे शब्दों के बारे में थोड़ा सा जानना चाहिए, नीचे क्या कहलाता है, ये पर्यावरण भी एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, इससे क्वेश्चन आया करते हैं, तो प्लीज पढ़ के जाना इनको। ये है हमारा सही आंसर ऑप्शन। इसमें देखिए, इसमें इकोलॉजी डाइवर्सिटी दिया गया है। फर्स्ट टाइम जब पेपर में आंसर शीट उन्होंने प्रोवाइड कराई होगी तो आंसर डी दिया है, बट ज्यादातर आपको बुक्स में या मेरे अकॉर्डिंग भी जो सही है वो ऑप्शन बी सही है, यानी इकोसिस्टम डाइवर्सिटी, पारिस्थितिकी तंत्र विविधता, ये विविधता का, जैव विविधता का प्रकार नहीं है, जबकि जेनेटिक डाइवर्सिटी, प्रजाति यानी स्पीसीज डाइवर्सिटी या पारिस्थितिकी विविधता यानी कि ecological diversity, these are three types of diversity, these are three types of biodiversity. हमारा सही आंसर है option B. Option B according to me is the right answer. इसमें ऑब्जेक्शन लिया गया होगा तो डेफिनेटली इसको करेक्ट किया गया होगा। ओके, तो सही आंसर है ऑप्शन बी। याद रखना तीन प्रकार की जैव विविधता होती है, नहीं पता हो इसके पहले तो स्क्रीनशॉट लेना या नोट डाउन कर लेना। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये, कार्य और समुद्री घोड़ा बोनी मछलियां हैं। देखो हिंदी में गलत लिख दिया गया है, कार्य नहीं है, ये क्रैप है। और इसका इंग्लिश एक बार आपको दिखा देती हूँ ताकि आपको क्वेश्चन समझ में आ जाए। तो ये है इसकी इंग्लिश, थोड़ा सा देख लो एक बार। अच्छा आंसर ही आ गया, चलो ये है इसकी English. Carp and sea horse are bony fishes, they possesses four pairs of gills slides. तो आपको बताना है हिंदी में क्वेश्चन ये था बेसिकली ये कि कार्प और आ, समुद्री घोड़ा बोनी मछलियां हैं, यानी कि अस्थिल मछलियां हैं, अस्थि वाली मछलियां हैं। बोनी का मतलब अस्थिल, हिंदी में भी बोनी लिख दिया है। और उनके पास चार जोड़ी गलफड़े होते हैं। तो आपको ये बताना है कि दोनों सही हैं या कोई एक गलत है या फिर कारण जो दिया गया है वो सही है। चलिए आंसर करिए। कोर्स लेने के लिए अंशुल जी एक बार आप बात कर लीजिएगा, कमेंट सेक्शन में आपको नंबर शो हो रहा होगा तो आप उस पर कॉल करके इंक्वायरी ले सकते हैं। चलिए, तो बहुत सारे लोग ऑप्शन बी चूज कर रहे हैं, कुछ लोग ऑप्शन डी चूज कर रहे हैं। Thank you Anand ji. Okay Ankush ji, अगर आप ये चीज़ क्रॉस चेक कर चुके हैं तो अच्छी बात है।
चलिए आंसर दिख गया था, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आपको जानना जरूरी, थोड़ा बहुत ये सारी मिस्टेक्स हो जाती हैं जो कि मुझे यहाँ ही पता चलती हैं, तो खैर इनको थोड़ा इग्नोर करते हैं, छोटी मोटी खामियां हैं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर ऑप्शन डी एग्जैक्टली। अगर कुछ लोग ऑप्शन देख देख कर भी आंसर कर रहे हैं तो थोड़ा सा जान जाएं इसके बारे में है क्या ये, क्योंकि यहाँ तो ऑप्शन दिख गया, वहां तो ऑप्शन आपको नहीं दिखने वाला। देखिए जो कार्प होता है ये एक्चुअली में आ, आ, कह सकते हैं स्क्विड, ज्यादातर जो जीव होते हैं, ज्यादातर मतलब ऐसे समुद्री घोड़े में, इसमें समुद्री घोड़ा सी हॉर्स और ये कार्प ये मछलियों के प्रकार है बेसिकली। तो ये दोनों मछलियां जो होती हैं ये अस्थिल होती हैं। सी हॉर्स स्पेशली इसको तो याद रखिएगा ये बोनी फिशेज होती है। फिशेस के दो टाइप होते हैं, कुछ मछलियां अस्थिल होती हैं और कुछ जिनमें आ, कह सकते हो कि अस्थिल हो, नहीं होती हैं या कम आ, जिनमें बोन्स पाई जाती है आउटर स्केलेटन में। तो जो बोनी फिशेज होती हैं उनके पास गलफड़े जो होते हैं वो चार जोड़ी होते हैं, जो कि आपको कल एक मैंने क्वेश्चन और लिया था और बताया था कि इनके गलफड़ों के ऊपर एक संरचना पाई जाती है जिसे हम ओपेरकुलम कहते हैं। तो ये संरचना ही जो होती है वो गलफड़ों को ढके रहती है। तो ओपेरकुलम का भी संबंध जो होता है, ओपेरकुलम ये इसका भी संबंध किससे है, इसका भी संबंध गलफड़ों से ही है। गलफड़े संबंधी कुछ ऐसा संरचना होती है जो कि बोनी फिशेज में मिलती है। और ये भी याद रखिएगा चार जोड़ी गलफड़े होते हैं। हालांकि थोड़ा ज्यादा डीप क्वेश्चन है, मैं ऐसा नहीं कहूंगी कि आप इन क्वेश्चंस को मॉडल मान के अपनी तैयारी करना, बट हाँ कोई नई चीज मिलती है तो उसको सीख लो और याद रखना। चलो इसमें ऑप्शन डी सही था, जैसा कि आप लोग देख भी चुके हैं। आर एकल सही कारण मैंने बोला था जब ज्यादा कठिन करके कुछ ऐसे सेंटेंस दे तो एक जनरल लॉजिक ये लगाया करो कि आप दोनों के साथ जाओ, ये दोनों ही सही होंगे ऐसा मान के चलो। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये, पाइनस की पत्तियां होती हैं, the leaves of Pinus are समतल चतुर्भुज यानी फ्लैट रोम्बोडियल, यानी कि अ, अगला आपके सामने ऑप्शन है समतल कार्डेट या सुई की तरह, स्केल की तरह। बताइए किसकी तरह होंगी पाइनस की पत्तियां। थोड़ा ऐसे क्वेश्चन ज्यादा आ रहे हैं जो आपको डायग्राम देखने पर या पढ़ने के दौरान आप चीजों को देख कर पढ़ें, इस पर मजबूर कर रहे हैं। जी बिल्कुल, मुंह के पास उनके गलफड़े पाए जाते हैं। ओके, तो बहुत सारे लोग ऑप्शन डी चूज कर रहे हैं स्केल की तरह, और कुछ लोग ऑप्शन सी भी चूज कर रहे हैं। तो पाइनस की पत्तियां एक्चुअली में सुई की तरह होती हैं, निडल लाइक स्ट्रक्चर होता है। और कल हमने एक क्वेश्चन लिया था जहां पर आपसे पूछा गया था बीज जिसके पंख वाले होते हैं वो पाइनस ही था। तो दोनों चीज याद रख लो, दोनों चीज पाइनस से पूछी गई थी। तो जैसे अगर पाइनस को कल क्वेश्चन आ गया था और अगर तुमने वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मैंने बोला था कि डायग्राम देख लिया करो एक बार गूगल करके, तो अगर देखा होगा तो आज डेफिनेटली क्वेश्चन सही हो जाता, क्योंकि पेड़ तो आपको दिखता ही।
वहां पर जब आप ऑप्शन, वहां पर आप सर्च कर रहे होते तो। तो इसका सही आंसर था सुई की तरह। और इसी में पंख वाले बीज भी पाए जाते हैं, यानी बीजों में आपको एक सिंगल पंख दिखाई देता है, तो पंख वाले बीज भी इसी की विशेषता है, यानी कि पाइनस की। याद रखना इसके बारे में थोड़ा, साइकस पाइनस ये वाले पौधे जो होते हैं, एफिड्रा जो कि हमारे जिम्नोस्पर्म के तहत आते हैं। तो हमारा सही आंसर था ऑप्शन सी, सुई की तरह। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने ये, लॉलिगो संबंधित है। कितने कठिन कठिन जीवों को पूछा जा रहा है आपसे, मैं समझ सकती हूँ आप लोग का थोड़ा सा दर्द। मोलस्का, प्लेटीहेलमिन्थीस, एस्केरिस या एनिलीडा किस संघ से संबंधित होगा? इसलिए थोड़ा सा जब जंतु जगत पढ़ेंगे तो मैं आपको डायग्राम्स भी कुछ दिखा दूंगी ताकि आप लोग को याद रह जाए। हालांकि वही है कि देखो एक ही संघ में इतने प्रकार के, लाखों प्रकार के जंतु होते हैं, कौन कौन से देखोगे, ऐसे एक क्वेश्चन के लिए बहुत परेशान हो जाओगे फिर तो। गुड आफ्टरनून। ओके, तो बताइए क्या सही आंसर होगा? चलिए, तो बहुत सारे लोगों ने ऑप्शन डी चूज किया, कुछ लोग ऑप्शन सी चूज कर रहे हैं, कुछ लोग ऑप्शन ए चूज कर रहे हैं, थोड़ा सा मिले जुले से आंसर है। ऑब्वियस सी बात है आप लोग इस जीव को नहीं देखे होंगे, <coughs> बता देती हूँ याद आ जाएगा, देखे हो बट नाम नहीं जानते हो बस। इसका सही आंसर ऑप्शन ए मोलस्का। देखो लोलिगो जो होता है ये स्क्विड प्रजाति का, मोलस्का के अंतर्गत एक स्क्विड जीव जो होते हैं उसी में एक जीव की प्रजाति है लोलिगो। तो ये बेसिकली आपने अगर ये कुछ इस तरीके से जिसमें आपको ये संरचनाएं देखने को मिलती हैं और उसका मुंह कुछ इस तरीके से, मैं शायद उतना अच्छा स्ट्रक्चर नहीं बना पा रही हूँ, इस तरीके से दो आंखें रहती हैं और ये जीव जो होता है इसमें बहुत सारे आपको इसके जैसे कि ऑक्टोपस में रहते हैं उसी तरीके से निकले हुए दिखते हैं। एक बार गूगल जरूर कर लेना इस इमेज को। तो इसी को हम लॉलिगो कहते हैं। मोलस्का संघ का जीव होता है, बहुत बड़ा संघ है ये, इसमें बहुत सारे जीव होते हैं। तो हमारा सही आंसर है ऑप्शन ए मोलस्का। थोड़ा सा इसको देख लेना, स्क्विड प्रजाति के सारे जीव आते हैं। चलिए, दिखता कैसा है जी? बिल्कुल मैंने बनाने की कोशिश की पर उतना अच्छा बना नहीं पाई। आप लोग इसको एक बार गूगल कर लेना, थोड़ा सा अगर अनुमान लगा पा रहे होगे तो ऑक्टोपस जैसा ही दिखने वाला जीव होता है, लंबे उसके आंखें जो होती काफी बड़े बड़े होते हैं और उसमें इसी तरीके से आपको ऑक्टोपस जैसी ही संरचनाएं बाहर की ओर निकली हुई इस तरीके से दिखाई देती हैं। चलिए देखते हैं आगे क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन। इसमें आप लोग एक बार गूगल कर लीजिएगा लॉलीगो, स्क्रीनशॉट ले लीजिए चाहे तो। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये, एनसाइक्लोस्टोमा का संबंध है, Ancylostoma belongs to Nematoda, Platyhelminthes, Annelida, poriferan. एक आध दो प्रश्न तो ऐसे ही आए हुए हैं कि लगता है कि यहाँ जूलॉजी के स्टूडेंट्स के लिए ज्यादा पेपर है।
खैर वो भी इतना डिटेल में कभी भी किसी जानवर को देख देख के पढ़ते नहीं है। जी बिल्कुल बालकृष्ण जी, मैंने चेक किया है इसको, ये निडल लाइक यानी कि सुई नुमा ही पत्तियां होती हैं, फॉलिएज नहीं होती हैं। चलिए <laughs> चलिए याद आ गया तो बहुत अच्छी चीज़ है, बाकी मुझे लग रहा था मैंने इमेज कुछ उसके आसपास नहीं बना पाई। चलिए तो इसका आंसर देख लेते हैं। बहुत सारे लोग ऑप्शन सी चूज कर रहे हैं और सही आंसर है ऑप्शन ए एनी एनिमेटोडा। एनसाइक्लोस्टोमा, ये आपको मैंने एक दिन जंतु दिखाया था, मैंने बोला था कि एस्केरिस जैसे जंतु जो होते हैं यानी कि निमेटोडा में बेसिकली नेमा थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, तो केचुए जैसा अगर तुम देखोगे तो तुमको केचुए जैसा कुछ दिखेगा। और ज़्यादातर जो ऐसे कंट्रीज जहाँ पर साफ सफाई ज़्यादा नहीं होती, सैनिटेशन प्रॉपर नहीं होता है, पानी और खाना ये सब दूषित ज़्यादा होंगे, ज़्यादातर अफ्रीकन कंट्रीज जो हैं, यहाँ पर आप ये देखोगे तो ये रोग जो है काफ़ी ज़्यादा मात्रा में, मतलब आंतों में इसकी कृमि पहुंच जाती है और वो बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचती है, मृत्यु भी हो जाती है इससे। तो ये है एनसाइक्लोस्टोमा, बेसिकली एक जीव का नाम है जो कि केचुए जैसा ही दिखता है, तो तुम लोग इमेजिन कर सकते हो, पर ये केचुए जैसा खंड युक्त नहीं होता है क्योंकि निमेटोडा का है, केचुआ होता तो वो एनिलीडा होता, ये निमेटोडा है। तो बेसिकली इसका शरीर खंड युक्त नहीं होता है, पर रंग इसका भूरे कलर का केचुए जैसा ही होता है, कृमि होती है और छोटी होती है कंपैरेटिवली केचुए से। तो हमारा सही आंसर है ऑप्शन ए निमेटोडा। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने ये, नाखूनों का बढ़ना खाली स्थान एक परिवर्तन है। आवधिक परिवर्तन होगा, गैर आवधिक परिवर्तन होगा, शारीरिक परिवर्तन होगा या रासायनिक परिवर्तन होगा। ये जितने भी जीवों के नए नए नाम देखते जा रहे हो तो इनको कॉपी में नोट डाउन करते हुए चला करो, ताकि एक बार देखे तो रहो ही। अगर इनमें से कभी आपको एग्जाम में कोई क्वेश्चन मिल गया तो हो सकता है कि आप वहां पे ऑप्शन देकर, अगर डायरेक्ट यही क्वेश्चन नहीं आया तो फिर भी अगर उन ऑप्शन को भी उपयोग किया तो आप ये तो समझोगे ही कि कम से कम आप ऑप्शन के बारे में तो जानते हो। तो उसके अलावा जो बचेगा तो एलिमिनेट करने में सहायता मिलेगी आपको। इसलिए थोड़ा सा जो नए नए जीवों के नाम सुनते और या संरचना देखते हो तो उनको एक बार नोट डाउन कर लिया करो, लिख लिया करो उनके बारे में। ओके, बहुत सारे लोग ऑप्शन सी चूज कर रहे हैं और C is the wrong answer, क्योंकि ये अवधि के साथ होता है। तो VYPAM ने इसका आवधिक परिवर्तन सही आंसर माना था। शारीरिक परिवर्तन देखो इसलिए नहीं होगा क्योंकि जितने भी क्वेश्चन, अगर तुम लोग डेली क्वेश्चन लगा रहे हो ना तो उसका एक बहुत बड़ा बेनिफिट ये है कि तुम लोग ये समझ पाओगे कि VYPAM क्वेश्चन लिखने में कौन सी एक कॉमन मिस्टेक कर रहा है। तो मिस्टेक ये करता है कि वो फिजिकल चेंजेस को भौतिक परिवर्तन ना लिखकर क्या लिख देता है, शारीरिक परिवर्तन। तो तुम लोग को लगेगा कि शारीरिक परिवर्तन हिंदी में सही लिखा हुआ है, बट नहीं, ये फिजिकल चेंज का हिंदी मीनिंग भौतिक परिवर्तन होता है। एंड नाखूनों का बढ़ना is not a physical change, ये भौतिक परिवर्तन नहीं है, ये एक आवधिक परिवर्तन है, अवधि के साथ होता है।
तो इसलिए VYPAM की गलतियों को अगर रेगुलर तुम लोग पेपर सॉल्व कर रहे हो तो ये बहुत बड़ा तुम लोग के लिए एडवांटेज होगा कि समझ पाओगे कि गलतियां कहाँ करते हैं और वो गलती से हमको क्या सीख लेनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न ले लेते हैं। और हमारा अगला प्रश्न है आपके सामने ये, निम्नलिखित में से कौन सा एक फल नहीं है बल्कि एक सब्जी है? ककड़ी, जामुन, बेल मिर्च या रेवत चीनी। अगर आप लोग थोड़ा बहुत कुकरी शो देखते होंगे, खाना वाना बनाना देखते होंगे, तो ये तीन ऑप्शन जो हैं आपके लिए, दो ऑप्शन वैसे टफ हो जाते हैं अगर नहीं देखते होंगे, अगर देखते होंगे तो तीन ऑप्शन आपके लिए आसान है छांटना, तो जो बचा हुआ होगा वही आपका आंसर है। बताइए। नहीं, ये क्वेश्चन दोबारा नहीं आया है, इसके पहले हमने जो क्वेश्चन लिया था वहां पर आपको कुछ और चीजें पूछी गई थी, सिल्वर बीट करके वहां पर पूछा गया था, वहां मैंने आपको बताया भी था कि जैसा चुकंदर होता है वैसे ही कुछ उसकी पत्तियां जो होती हैं उनका बस डंठल पिंक की जगह कैसा रहता है, पीटीओल जो होता है वो वाइट कलर का होता है, तो उसको सिल्वर बीट कहते हैं। वो वहां पे क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन नहीं था। चलिए, तो कुछ लोग ऑप्शन सी चूज कर रहे हैं, कुछ लोग ऑप्शन ए चूज कर रहे हैं, और I think आप लोगों ने अगर देखा होता या फिर कुकिंग शो भी देखे होंगे तो वहां पर एक नाम तो देखिए, ककड़ी और जामुन तो आप जानते हैं कि इनमें से फल नहीं बल्कि एक सब्जी है, तो ककड़ी एक सब्जी नहीं, आ, फल नहीं एक सब्जी है, तो बेसिकली सब्जी इसमें है रेवत चीनी, यानी ऑप्शन डी हमारा सही है। बेल पेपर जो होता है इसको भी फल में काउंट किया जाता है। जामुन तो आप जानते ही हैं, बेरीज जामुन नहीं होता, बेसिकली बेरी की बात की जा रही है यहाँ पे, और बेरी में बहुत टाइप के फ्रूट्स आते हैं, तो जामुन भी अगर लिखा तो ऑल्सो ये भी एक फल है। और ककड़ी को भी फल ही कंसीडर किया जाता है, सब्जी नहीं कहा जाता है। तो जो बचा हुआ है रेवत चीनी, ये जो होता है रूबर्ब, ये होता है बेसिकली सब्जी। इसमें बेसिकली अगर आप देखेंगे ना तो अलास्का वाले रीजन में ज़्यादा पाया जाता है। और थोड़ा सा अगर मैं आप लोग को विजुअलाइज करने की कोशिश करूं तो इसमें पत्तियां होती हैं ऊपर की तरफ और नीचे एक सिंपल सा डंठल होता है। आपने अगर पालक देखा होगा तो पालक से मिलती जुलती संरचना, पर पालक की पत्तियां ज़्यादा बड़ी होती है, इसकी पत्तियां सिर्फ ऊपर पाई जाती हैं और कुछ इस तरीके से नीचे की जो संरचना होती है वो नीचे की संरचना ही इसकी, ये डंठल ही जो है इसकी सब्जी का रूप में उपयोग किया जाता है। काफ़ी खट्टा होता है ये और इसमें चीनी काफ़ी ज़्यादा मात्रा मिलाकर ये इसका उपयोग किया जाता है। तो सही आंसर है ऑप्शन ये, बिल्कुल ये आपके एग्जाम आपके कांस्टेबल के ही हैं, सत्ताईस जनवरी का 2022 का शिफ्ट का पेपर है। तो अगर आप लोग को कोई भी डाउट हो कि ऐसे क्वेश्चन क्या आए हुए हैं तो गो देयर एंड चेक, ये क्वेश्चन वहीं पर आया हुआ है, आपको मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये, तरल खाली तरल के खाली स्थान को मापने के लिए बीकर ग्लास का उपयोग किया जाता है। The beaker glass is used to measure the filling the blanks of a liquid. Density मापने के लिए, टेम्परेचर मापने के लिए, वॉल्यूम देखने के लिए या विस्कोसिटी देखने के लिए।
विस्कोसिटी मैंने देखो यहाँ पर भी गलत लिखा हुआ है मीनिंग, विस्कोसिटी माने श्यानता होता है, चिपचिपापन नहीं होता है। तो थोड़ा सा इसलिए आपको रोज जैसा कि मैं बोलती हूँ इंग्लिश शब्दों का अर्थ याद रखना या जानना सीखो, कोई भी चीज पढ़ो उसका थोड़ा सा इंग्लिश देख लिया करो। जी बिल्कुल, अगर मैं क्वेश्चन जो पढ़ा रही हूँ तो वो आए हुए क्वेश्चन है, मैं वो पेपर नहीं पढ़ा रही हूँ, भविष्यवक्ता नहीं हूँ मैं कि मैं आपका आने वाला पेपर देख सकती हूँ। तो आपके जो पेपर आए हुए हैं हम उसको सॉल्व कर रहे हैं ताकि आप पैटर्न समझ सके, आप VYPAM की गलतियां समझ सके। बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं आए VYPAM के व्यवहार में, तो जो पेपर पहले आए हैं और जो गलतियां पहले उसने की हैं वो गलतियां अभी भी होंगी। तो इसलिए आपको क्वेश्चन समझना है, कहाँ पर वो हिंदी को इंग्लिश में गलत लिख देता है ये समझना है, और ना कि हिंट लेकर उसको आंसर कर दे और बाद में अफसोस हो कि अरे हमने गलत लिख दिया, उसने ट्रांसलेशन गलत किया था। तो ये सारी चीजें आपको थोड़ा सा नोटिस करनी है, यहाँ से हिंट लेनी है आपको, अपनी तैयारी को उसके अकॉर्डिंगली चलाना है। चलिए, तो बहुत सारे लोग ऑप्शन ए चूज कर रहे हैं, कुछ लोग ऑप्शन सी चूज कर रहे हैं। और इसमें देखिए तरल का हम घनत्व ही मापते हैं, पर देखिए सॉरी तरल का हम आयतन मापते हैं, घनत्व नहीं, डेंसिटी नहीं। Option C is the right answer. आयतन मापने के लिए हम एक जो बीकर लेते हैं, अगर आपको याद हो तो कुछ इस तरीके से ये बीकर होता है और इसमें अलग-अलग यहाँ पर आ, सिम वो बने होते हैं, इकाइयाँ लिखी होती हैं और उसके आधार पर हम तरल का वॉल्यूम जो है वो मापते हैं कि कितना उसमें आयतन उसका कितना है लीटर में, ठीक है। तो आयतन का संबंध लीटर, मिली लीटर इन सबसे होता है, वही हम देखते हैं। तो C is the right answer. और अगला प्रश्न है आपके सामने ये, यौवनारंभ, यौवनारंभ में टेस्टोस्टेरोन का उत्पादन हो जाता है। Testosterone begins to be released by the fill in the blanks at the onset of the puberty. स्तन ग्रंथियां, वृषण यानी टेस्टिस, एडम्स एप्पल या वसामय ग्रंथियां यानी सीबेशियस ग्लैंड। आसान प्रश्न है, बहुत ही आसान प्रश्न है, ये भी रिप्रोडक्टिव सिस्टम से पूछा गया क्वेश्चन है। इसमें बायो बस के क्वेश्चन ही है, आप अगर ध्यान देंगे तो केमिस्ट्री और फिजिक्स के भी क्वेश्चन मैं लेके आती हूँ। अभी एक क्वेश्चन हमने जो आवेशित बल वाला देखा था तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, वो आपके बायो का क्वेश्चन थोड़ी है। तो आपको थोड़ा सा समझ के चलना है कि देखिए बायो किसी भी एग्जाम में ज़्यादा पूछी जाती है, उसका मैं कुछ नहीं कर सकती, तो आपको पढ़ना पड़ेगा इसलिए। और फिजिक्स केमिस्ट्री के बहुत आसान से क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुत टफ भी नहीं आ रहे हैं। आ, मतलब सिंपल सिंपल आपकी एक सामान्य समझ, हम दर्पण के भी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं अगर आपको ध्यान हो, ध्वनि के भी आते हैं। तो हम ऐसा नहीं है कि सिर्फ बायो के ही क्वेश्चन यहाँ हैं, साइंस के क्वेश्चन ले रहे हैं। अगर आप रेगुलर स्टूडेंट हैं, रेगुलर वॉच करते हैं तो आप निश्चित तौर पर समझ पाएंगे कि क्वेश्चन जो है कंपैरेटिवली साइंस, फिजिक्स और केमिस्ट्री के बहुत कम आते हैं और सामान्य क्वेश्चन आते हैं, बायो के कुछ भी अतरंगी क्वेश्चन आते हैं। तो जी हाँ, बायो ज़्यादा पूछी जा रही है। चलिए, बहुत सारे लोग ऑप्शन बी चूज कर रहे हैं और B is the right answer. बहुत ही आसान प्रश्न है, आप लोग अगर थोड़ा बहुत भी रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़े होंगे तो ये क्वेश्चन आसान था। टेस्टिस वो ऑर्गन है, मुख्य प्रजनन अंग भी कहलाता है पुरुषों के, अगर हम बात करें परिप्रेक्ष्य में, महिलाओं के परिप्रेक्ष्य में अंडाशय मुख्य प्रजनन अंग होता है। तो याद रखना, अगर हम मुख्य प्रजनन अंगों की बात करते हैं तो पुरुषों में टेस्टिस, महिलाओं में ओवरी, क्योंकि टेस्टिस में ही स्पर्म्स का फॉर्मेशन होता है और ओवरी में एग्स का फॉर्मेशन होता है, यानी अंड बनते हैं। तो सही आंसर है हमारा ऑप्शन बी टेस्टिस। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन आपके सामने ये, से अधिक का शरीर का तापमान इंगित करता है कि व्यक्ति को बुखार है। Fill in the blanks, uh, a body temp-, a body temperature of a more than fill in the blanks indicates that the person is having fever. बताइए किससे अधिक टेम्परेचर अगर होगा तो लगेगा फीवर है। अब यहाँ पे दो ऑप्शन में आप कंफ्यूज हो सकते हैं, जैसा कि ऑप्शन देखकर मैं समझ पा रही हूँ, पर थोड़ा सा अनुमान लगाने की कोशिश करना और ट्राई करना कि ज्यादा क्लोजेस्ट आंसर जो है वहां पर पहुंच सको। चलिए, तो बहुत सारे लोग ऑप्शन डी चूज कर रहे हैं, कुछ लोग ऑप्शन सी भी चूज कर रहे हैं, और हमारा सही आंसर क्या है यहाँ पर? ओके, तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर सी इसलिए नहीं होगा क्योंकि सैंतीस टेम्परेचर अगर हमारा होता है तो उससे थोड़ा बहुत बढ़ेगा तो उससे तुरंत हमको ऐसा नहीं कि फीवर ही हो जाएगा। फीवर होने के लिए एटलीस्ट एक दो डिग्री सेल्सियस तो बढ़ना ही चाहिए ना। तो आप यहाँ पर, अ, अड़तीस में जाओ, क्योंकि छत्तीस पैंतीस तो होगा नहीं ऑप्शन, ऑब्वियस सी बात है। तो सैंतीस ऑप्शन, सैंतीस तो हमारा सामान्य टेम्परेचर होता है, तो बचा हुआ ऑप्शन क्या है? अड़तीस। तो इस तरीके से लगाकर उनको पता था कि लोग सैंतीस चूज करेंगे, इसीलिए उन्होंने ऑप्शन, अ, सी में सैंतीस रखा है। और ये भी जानते थे कि दो ऑप्शन तो एलिमिनेट कर ही लेंगे, कंफ्यूज होंगे सैंतीस और अड़तीस में, अड़तीस लगा के चले आएंगे, जैसा कि आप लोगों ने, अ, जैसा कि आप लोगों ने सैंतीस लगाकर चले आएंगे, जैसे कि आप लोगों ने कर भी दिया। तो हमारा सही आंसर है ऑप्शन डी, अड़तीस डिग्री सेल्सियस। सैंतीस नॉर्मल होता है, इससे थोड़ा ज्यादा बढ़ेगा तो वो उतना दिक्कत नहीं करता, वो फीवर नहीं कहलाता है। हाँ, अड़तीस अगर तक पहुंच गया या इससे अधिक होने लगा तो फीवर जैसी कंडीशन जनरेट होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा हिंट ले लेना ऐसे क्वेश्चन में, आ, कुछ थोड़ा समझने की कोशिश करना, देन आंसर करना। किस दिन को विश्व जल दिवस के रूप में मनाया जाता है? आ, ये डे से क्वेश्चन आ गया है, चलिए बताइए। अच्छा क्वेश्चन हालांकि, which day is observed as the world water day? तीन मार्च, बाईस मार्च, छह अप्रैल, तीस अप्रैल। मिसलेनियस का क्वेश्चन है, विविध का, और अगर आपने विविध अभी तक ना पढ़ी हो तो एक बार विविध पढ़ लेना सभी लोग, क्योंकि विविध से आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। इवन साइंस भी जब पढ़ने जाना तो पहले उसका विविध वाला पोर्शन पढ़ लेना, फैक्ट्स ज्यादा पढ़ लेना। ओके, तो लोग ऑप्शन बी चूज कर रहे हैं एंड, uh, बाईस March is the right answer. बाईस मार्च को ही विश्व जल दिवस होता है, इसी के आसपास वानिकी दिवस वगैरह भी होता है। तो हमारा सही आंसर है ऑप्शन बी, बाईस मार्च। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न ले लेते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने ये, यदि कोई वस्तु एक सेकंड में बीस बार दोलन करती है तो उसकी आवृत्ति क्या होगी? If any object, uh, if an object oscillates twenty times in one second, what would be its frequency? तो ऑप्शन है आपके हैं बीस हर्ट्ज, दो हर्ट्ज, दस हर्ट्ज या पांच हर्ट्ज। और एक दिन ऐसे ही एक क्वेश्चन आया हुआ था, अ, अ, तरंग दैर्ध्य से रिलेटेड, वहां मैंने आपको आवृत्ति क्या होती है, आयाम क्या होता है, तरंग दैर्ध्य क्या होती है, ये समझाया था। तो अगर आपने तब ध्यान दिया होगा तो ये क्वेश्चन बहुत आसान है फिर आपके लिए आंसर करना।
कोई मैथ का क्वेश्चन नहीं है, ये भी बता दूं, हिंट दे रही हूँ। ये आपकी सामान्य समझ और सिर्फ अगर आप परिभाषा और शब्दों का मतलब जानते हैं, आवृत्ति, आयाम, ये सब क्या होता है, तो आप आंसर कर लेंगे। चलिए, तो कुछ लोग ऑप्शन बी चूज कर रहे हैं, कुछ लोग ऑप्शन ए चूज कर रहे हैं, कुछ लोग ऑप्शन सी चूज कर रहे हैं। थोड़ा मिले जुले से आप लोग आंसर दे रहे हैं। दो हर्ट्ज, अच्छा। <laughs> जी, मुझे भी आप लोग के साथ क्वेश्चन सॉल्व करती हूँ तो मुझे भी टाइम का पता नहीं चला करता, बड़ा आसानी से टाइम निकल जाता है, क्योंकि बहुत डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें देखने को मिलती है क्वेश्चन सॉल्व करने की। देखिए, सबसे अच्छी बात ये होती है कि जब हम अकेले सॉल्व कर रहे होते हैं तो बहुत बोरिंग हो जाता है, पर जब हम यही चीज़ कॉम्पिटिशन से सॉल्व करने लगे तो ये बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता है। और बदलते हुए क्वेश्चन तो हमको ये भी समझ में आता है कि मल्टी डायमेंशन में हमारी तैयारी कैसे चले। तो यस, I agree कि आप यहाँ पर समय पता नहीं चलता होगा। चलिए, तो सही आंसर क्या होगा हमारा? ऑप्शन ए, बीस हर्ट्ज। अब थोड़ा सा सुन लो है क्या ये। देखो, आवृत्ति का मतलब क्या होता है? आवृत्ति का मतलब होता है कि बेसिकली एक सेकंड में कितने कंपन हो रहे हैं, कितने कंपन हो रहे हैं, कितने संपीड़न हो रहे हैं, संपीड़न या विललन हो रहे हैं, कितने दोलन हो रहे हैं। ये अलग अलग शब्द अगर उपयोग किए जाए, यानी कोई भी आवर्ती गति, आवर्ती गति का मतलब क्या होता है? आवर्ती गति देखो, अगर पृथ्वी अपने सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रही है, यहाँ सूर्य है, ये पृथ्वी है, तो इसके चारों ओर चक्कर लगा रही है, एक पाथ को बार बार रिपीट कर रही है, तो ये भी आवर्ती गति है। अगर कोई हम पेंडुलम की बात करें और वो इस तरीके से बार बार दोलन कर रहा है, उसी पाथ को बार बार दोहरा रहा, तो ये भी आवर्ती गति है। तो आवर्ती गति के बहुत सारे, इवन पृथ्वी का अपने एक्सिस पर रो, रोटेट करना, ये भी आवर्ती गति है। तो झूले का आगे पीछे होना, पेंडुलम लाइक, ये भी आवर्ती गति हुई। तो आवर्ती गति के बहुत सारे उदाहरण होते हैं। इसी तरीके से अगर कोई कंपन, अगर कोई कह सकते हैं तरंग गति कर रही है इस तरीके से, उसमें कह सकते हैं कंपन हो रहे हैं, या फिर कोई कण इस तरीके से उसमें संपीड़न विरलन, जैसे स्प्रिंग को अगर आपने देखा होगा तो विरलन और संपीड़न इस तरीके से उसमें दिखाई देता है। तो ये सारी गतियां आवर्ती गतियों में आती हैं। खैर, मुद्दा ये है कि जब भी कोई कंपन होता है, कोई तरंग जो है वो कंपित होती है, उसमें श्रृंगर्त बनाती है या संपीड़न विरलन करती है, तो एक सेकंड में जितने नंबर में कंपन होते हैं वही होता है आवृत्ति। आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी प्रति सेकंड कंपनों की संख्या या दोलनों की संख्या होती है। तो अगर सपोज करो कि यहां से लेकर कोई तरंग जब यहां पहुंची तब एक सेकंड पूरा हो रहा है, तो हम ये काउंट करेंगे कि एक तो हो गया उसका ये कंपन, दूसरा कंपन हो गया उसका ये, तीसरा कंपन हो गया ये, चौथा हो गया ये। तो इस तरीके से जितने कंपन करेगी, यानी श्रृंग और गर्त को मिलाकर वो पूरा पाथ, यही कहलाता है क्या? आवृत्ति। तो आवृत्ति जो होती है वो प्रति सेकंड कंपनों या दोलनों की संख्या होती है। और बता दिया गया कि एक सेकंड में लिखा हुआ है एक सेकंड में बीस बार, तो सिंपल सा बात है कि ये क्या बता रही है, बता ही रहा है कि बीस बार दोलन कर रही, वही उसकी आवृत्ति है। तो आवृत्ति की चूंकि यूनिट हर्ट्ज होती है और इसको डिनोट करते हैं न्यू से, तो आपको याद रखना है कि बीस हर्ट्ज जो होगा वो हर्ट्ज उपयोग कर लिया और कंपनों का नाम बोल, संख्या बोल दी, तो बहुत ज्यादा मैथ्स वाला क्वेश्चन नहीं था, सिंपल सा क्वेश्चन था, समझ पर आधारित। हमारा आंसर सही था ऑप्शन ए, बी सर, जिन्होंने ऑप्शन ए चूज किया दे आर राइट। अगला क्वेश्चन है ये, तो जर्मेनियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है? What is the atomic number of germanium? 24, 28, 32 या 40? तो देखिए अभी जो ऐसा ऑब्जेक्शन ले रहे थे कि क्या सिर्फ बायो के क्वेश्चन आए हुए हैं, और तो उनका आंसर अब मिल गया होगा कि सिर्फ बायो क्वेश्चन नहीं आया है, फिजिक्स केमिस्ट्री के बहुत सामान्य प्रश्न आए हुए हैं और शायद ही चौथा प्रश्न है अभी तक का। और इसके अलावा जिन लोग, जो लोग ये बोल रहे थे कि क्या ये, अ, अ, पुलिस में आए हुए क्वेश्चन है, तो एग्जैक्टली आपके सामने शिफ्ट दी गई है, अ, आप वहाँ जाकर पेपर को चेक कर सकते हैं और देख सकते हैं, हाँ ऐसे यही क्वेश्चन आए हुए हैं इस शिफ्ट में। तो क्वेश्चन में इवन मैं शब्दों का भी चेंजेस नहीं कराती हूँ ताकि आपको ये भी पता चले कि मिस्टेक्स क्या-क्या होती हैं, आंसर कहाँ गलत दे देते हैं। ओके, तो कुछ लोग ऑप्शन बी चूज कर रहे हैं, कुछ लोग ऑप्शन डी चूज कर रहे हैं। जी बिल्कुल साइंस पढ़ा रही हूँ, <laughs> क्वेश्चन से समझ में आ रहा होगा। और सही आंसर है ऑप्शन सी बत्तीस। बत्तीस होता है जर्मेनियम का, जी इसका सिंबल होता है, और जर्मेनियम का हमारा परमाणु क्रमांक जो होता है बत्तीस होता है। एक काम करना, एटलीस्ट तीस तक तो देखो याद ही रखना, तो अगर तुमको तीस तक याद है तो दो ऑप्शन तो एलिमिनेट कर लिए होते, बचता चालीस और बत्तीस। तो अब इसके लिए यही है कि अब बहुत ज्यादा बड़ी संख्या में तो नहीं पूछेगा, तो एक काम करना चालीस तक जरूर परमाणु क्रमांक याद कर लेना सबके, ठीक है। तो इस तरीके का अगर क्वेश्चन आएंगे तो ये गलत नहीं होंगे। तो हमारा, अ, याद कर लेना है, पीरियोडिक टेबल में एटॉमिक नंबर याद करना है, नोट डाउन कर लेना है अपनी नोट्स में कि हमको ये भी टॉपिक कवर करना है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने ये, रासायनिक प्रतिक्रिया और अवस्था संक्रमणों में कार्य और गर्मी कैसे परस्पर क्रिया करते हैं, इसका अध्ययन है। ये थोड़ा हिंदी में बहुत ही, अ, अजीब तरीके से क्वेश्चन बना दिया गया है, इंग्लिश में एक बार देख लेना। What is the study of how work and heat interact in chemical reactions and state transitions? तो आपको बेसिकली ये बताना है कि कार्य और जो ऊष्मा होती है इनका इंटरेक्शन कैसे होता है किसी केमिकल रिएक्शन में और कैसे उनकी अवस्था परिवर्तित होती है, इस चीज की स्टडी कहलाती क्या है। तो अगर हम, अ, बात करें तो ये क्या सांख्यिकी ऊष्मा प्रवैगिकी है या रासायनिक ऊष्मा प्रवैगिकी है या शास्त्रीय ऊष्मा प्रवैगिकी है या संतुलित, अ, संतुलन ऊष्मा प्रवैगिकी है। और ऊष्मा प्रवैगिकी का मतलब अगर ना समझ में आए तो थर्मोडायनेमिक्स या इसी को ऊष्मागतिकी भी कहते हैं। तब आपको समझना है कि ऊष्मागतिकी तो है, पर कौन सी ऊष्मागतिकी होगी ये बताइए। हालांकि क्वेश्चन में ही देखिए आपका आंसर मिल चुका है आपको, और बहुत सारे लोग ऑप्शन डी चूज कर रहे हैं। ठीक है, देख लेते हैं इसका सही आंसर क्या होगा।
आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने डी ऑप्शन चूज किया है और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, क्योंकि लिखा हुआ है रासायनिक प्रक्रिया, केमिकल रिएक्शन। देखो क्वेश्चन में ही आपको हिंट मिल जाती है, ऐसे मैंने बहुत सारे क्वेश्चन दिखाए, तो थोड़ा क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा करो। केमिकल थर्मोडायनेमिक्स यानी कि रासायनिक ऊष्मागतिकी जो होगी उसी में हम कार्य और ऊष्मा के मध्य जो इंटरेक्शन होगा और लिख दिया गया है केमिकल रिएक्शंस, तो ऑब्वियस सी बात है थर्मोडायनेमिक्स है, ये तो क्लियर कर दिया इसने चारों ऑप्शन देकर। बचा हुआ ऑप्शन आप क्वेश्चन के नियरेस्ट टिक करिए अगर आप नहीं जानते हैं तो, तो कम से कम क्वेश्चन से ही हिंट लो, नकल ही मारोगे तो भी अकल लगाकर अगर नकल मारे तो सही हो जाएगा answer. So the right answer is option B, रासायनिक ऊष्मा प्रवाहिकी या रासायनिक ऊष्मागतिकी, केमिकल थर्मोडायनेमिक्स। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये, निम्नलिखित में से कौन सा एक phyla Echinodermata, not Echinodermata, it's Echinodermata की विशेषता नहीं है? Which one of the following is not a characteristic of phyla Echinodermata? और जिनको ना पता हो इकाइनोडर्मेटा के बारे में, तो मैं आप लोग के दिमाग में इमेज बनाने के लिए कुछ चीजें बता देती हूँ जब तक आप लोग आंसर करते हो। जी बिल्कुल, इंग्लिश में ज्यादा इजी था। तो आप लोग ये जान जाओ, इकाइनोडर्मेटा का मतलब होता है, इकाइनोडर्मेटा जो शब्द होता है उसमें एकिनॉस का मतलब होता है, एकिनॉस का मतलब होता है स्पाइनी, यानी कि नीडल लाइक स्पाइनी, और डर्मा का मतलब होता है त्वचा, तो जिसकी त्वचा स्पाइनी हो। और उदाहरण इसका होता है स्टार फिश जैसे जीव, स्टार फिश हो गया, आपने स्टार फिश तो देखी है पर आपने होलोथूरिया नहीं देखा होगा जिसे समुद्री खीरा कहते हैं, उसमें भी इसी तरीके से स्पाइनी डर्मा होता है, होलोथूरिया। तो ये कुछ इसके उदाहरण हैं और इसको समुद्री खीरा कहा जाता है होलोथूरिया को। एक्चुअली में दिखता ये ककम्बर जैसा है, सी ककम्बर कहते हैं तो होलोथूरिया को। तो ये दोनों ही हमारे इकाइनोडर्मेटा के हैं। अब बताइए कि क्या सही आंसर हो सकता है। ऑप्शन है जल संवहन प्रणाली, वाटर वेस्कुलर सिस्टम, महासागर तल, ओशियन बॉटम, ट्यूब फीट्स और शरीर कठोर खोखला द्वारा कठोर खोल द्वारा संरक्षित। चलिए, तो बहुत सारे लोग ऑप्शन बी चूज कर रहे हैं, कुछ लोग ऑप्शन डी चूज कर रहे हैं। बिल्कुल जी बिल्कुल, कांटेदार कांटेदार त्वचा होती। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, इनमें शरीर कठोर खोल द्वारा संरक्षित नहीं होता है। ट्यूब फीट अगर आपने नहीं देखा इसके पहले स्टार फिश को कभी ध्यान से, सिर्फ स्टार जैसी संरचना जानते हैं तो गूगल क्रोम आज खोलिएगा, उसमें स्टार फिश सर्च करिएगा, उनमें ट्यूब फीट देखिएगा, आपको क्लियर दिखाई देगा कि कैसे बहुत सारे उनकी सरफेस पर, क्योंकि उसका कोई एक शेप नहीं होता, धारा रेखित शरीर नहीं होता है कि धारा में आगे बढ़ सके जैसे मछली का होता है या बोट लाइक स्ट्रक्चर जिसे हम धारा रेखित कहते हैं, तो ऐसा शरीर तो होता नहीं है। ज्यादातर इस संघ के जीव गोल फूल जैसे ऐसे दिखाई देते हैं। तो उनको आगे बढ़ने के लिए जरूरी होता है कि वो एक तो समुद्र की बहुत सतह पर पाए जाते हैं, तो वो आगे जब बढ़ते हैं तो अपने पैर, ये ट्यूब फीट जो होते हैं उनको उनसे वैक्यूम क्रिएट करते हैं, एक जगह पर अपने शरीर को चिपकाते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं अपने शरीर को, क्योंकि अगर शरीर का शेप जैसा होगा वो निर्भर करेगा कि गति कैसी होगी, आप मूव कर पाएंगे नहीं। तो यहाँ पर उनको ट्यूब फीट मदद करते तो ट्यूब फीट तो पाए ही जाएंगे। महासागर तल बिल्कुल वहां पर पाए जाते हैं। जल संवहन वेस्कुलर प्रणाली, इसका मतलब होता है कि उनके पूरे शरीर से पानी गुजरता है और उस पानी में जो भी पानी या मिनरल या फिर जो भी आ, खाने की चीजें होंगी वो उसको वो रोक लेंगे और बाकी पानी शरीर से वापस से निकल जाएगा। तो ये कहलाता है वाटर वेस्कुलर सिस्टम और इन जीवों में वाटर वेस्कुलर सिस्टम पाया जाता है। सो द राइट आंसर जो इसकी विशेषता नहीं है वो है एक कठोर खोल द्वारा संरक्षित होना। जी बिल्कुल, ये ऑर्थोपोडा की एक विशेषता हो सकती है और उसको हम बाह्य कंकाल कहते हैं, यानी कि काइटिन का बना हुआ। तो हमारा डी आंसर सही था। चलो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने ये अच्छा क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। अल्प वर्षा 50 सेंटीमीटर, भारी वर्षा 50 से 100 सेंटीमीटर, मध्यम वर्षा 200 सेंटीमीटर। और ये भी ज्योग्राफी का क्वेश्चन है तो थोड़ा सा बताना, हालांकि ज्योग्राफी नहीं, ये सामान्य समझ का प्रश्न है, किसी में भी पूछ ले। <laughs> बस छुट्टी होने वाली है। <laughs> आपके दो प्रश्न और बचे हुए हैं। चलिए आंसर करिए, क्या सही आंसर होगा इसका? ओके, तो कुछ लोग ऑप्शन ए चूज कर रहे हैं। आसान है इसको देखो मैच करना। देखिए अल्प वर्षा बिल्कुल 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा को अल्प वर्षा कहते हैं, तो ए, एक के साथ ए, एक के साथ ए, ठीक है, ये इसी में केवल मिल रहा और तो किसी मिल भी नहीं रहा है। फिर उसके बाद भी अगर मिलाना चाहो तो देख लो, भारी वर्षा जो होती है, भारी वर्षा का मतलब दो से 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा और मध्यम वर्षा का मतलब 50 से 100 सेंटीमीटर, तो यानी दो का सी और तीन का बी, तो यही हमारा सही आंसर है ऑप्शन ए। तो ऑप्शन ए जितने लोग चूज कर रहे हैं दे आर राइट. बी इसका सही आंसर नहीं होगा, बहुत कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं थी, आसान सा प्रश्न था। तो सही आंसर है हमारा ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं और आज का अंतिम प्रश्न है आपके सामने ये, उभयचर मछलियों की तुलना में उन्नत है, यानी कि एम्फीबिया जो होते हैं मछलियों की तुलना में उन्नत हैं। उभयचरों में श्वसन के लिए तीन कक्षीय हृदय और फेफड़े होते हैं, जबकि मछलियों में श्वसन के लिए दो कक्षीय हृदय और गलफड़े होते हैं। और इन सारी जानकारियों से आप भली भांति अवगत होंगे, तो आई थिंक कि आपके लिए ये कठिन क्वेश्चन नहीं है। <laughs> आसान गलत नहीं करना है, ट्राई करिए कि ऐसे क्वेश्चन अगर गलत करके आ गए टफ में फिर तुक्केबाजी कहाँ तक चलेगी। <laughs> तो आसान क्वेश्चन गलत मत कर करना। हालांकि यू आर राइट, कई बार एग्जाम प्रेशर में हम इजी क्वेश्चन ही गलत कर देते हैं, पर ऐसी ही चीज़ों वहीं पर हमको अपने इस प्रेशर को मेंटेन करते हुए आ, सही आंसर या सही निर्णय लेने पड़ते हैं। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? चलिए बहुत सारे लोग ऑप्शन डी चूज कर रहे हैं।
और एग्जैक्टली जो हमारा सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, क्योंकि यहाँ पर जो कुछ भी लिखा हुआ है सब सही है। देखिए थोड़ा सा मैं बता देती हूँ इसके बारे में भी याद रखना। जब हम जंतु जगत की बात करते हैं और जंतु जगत में जब हम जंतुओं को कशेरुकी और अकशेरुकी में बांटते हैं तो अकशेरुकी में तो बहुत सारे संघ हैं, उनके बहुत सारे जीवों के नाम रोज पूछे जाते हैं, तो इनके बारे में हम चर्चा नहीं करेंगे। अकशेरुकी, अकशेरुकी, तो अकशेरुकी के अलावा जो कशेरुकी बसते हैं, कशेरुकी, तो कशेरुकी में आपको याद रखना है कि इसमें पहला तो मत्स्य आते हैं। कौन आते हैं? मत्स्य। दूसरा होता है एम्फीबिया, मत्स्य को पिसीज भी कहते हैं, पिसीज। फिर होता है एम्फीबिया, यानी कि इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर देती हूँ। चलिए, इसके बाद होता है मत्स्य, पहला होता है मत्स्य, मत्स्य के बाद होता है एम्फीबिया यानी कि उभयचर, उभयचर, और उभयचर के बाद होता है रेप्टा, रेप्टाइल यानी कि सरीसृप, और सरीसृप के बाद होते हैं एवीज यानी कि पक्षी, और पक्षी के बाद आते हैं ममेलियन यानी कि स्तनधारी। तो आपको ये जानना है कि इनमें चैम्बर्स, नंबर ऑफ चैम्बर्स बढ़ते जाते हैं। मत्स्य में तीन चैम्बर पाए जाते हैं हार्ट में, उभयचर में, मत्स्य में सॉरी दो चैम्बर पाए जाते हैं और उभयचर में तीन चैम्बर पाए जाते हैं। सरीसृप में ज्यादातर अपूर्ण चार यानी कि साढ़े तीन के आसपास पाए जाते हैं, स्पेशली मगर इसका उदाहरण है। पक्षी और मनुष्य दोनों में चार चार चैम्बर पाए जाते हैं हार्ट के, तो याद रखिएगा। और साथ में श्वसन तंत्र भी डेवलप होता जाता है। तो हमारा सही आंसर था आज का ऑप्शन डी। और ये थे आज के हमारे पच्चीस क्वेश्चन। आई होप आपने इनसे भी बहुत कुछ सीखा होगा। और जाने के पहले आपके सामने आ, कुछ थोड़ा बहुत सत्याधी शर्मा की तरफ से जो आपको फैसिलिटीज़ मिल रही हैं उसमें ये है कि ऑनलाइन कोर्सेज वर्ग एक चयन परीक्षा के लिए जो आपको एक हज़ार एक सौ ग्यारह में उपलब्ध है। और इसकी आ, इसकी आ, अगर हम बात करें तो ये कोर्स में आपको ये अलग-अलग टीचर्स जो आपको यहाँ पर अलग-अलग सब्जेक्ट्स काफ़ी अच्छे से उसमें ट्रेन कर सकते हैं। इसके अलावा वर्ग दो चयन की जो मुख्य परीक्षा होने वाली है उसके ऑनलाइन कोर्सेज आपको वन नाइन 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 में उपलब्ध है। Free test series, live recorded videos, PDF notes available होंगी और साथ में ऑफलाइन वीडियोस भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा जब हम बात करते हैं तो ऑफलाइन बैच भी यहाँ पर चलाए जा रहे हैं हिंदी साहित्य, साइंस, सामाजिक विज्ञान, गणित के, जिसमें से न्यू स्टूडेंट छः हज़ार में और ओल्ड स्टूडेंट इसको चार हज़ार में परचेस कर सकते हैं। और साथ में पुलिस प्रहार बैच जिसकी वैलिडिटी तीन मंथ है, मात्र एक सौ निन्यानवे में आपको उपलब्ध होगा। कंप्लीट कोर्स होगा, यहाँ पर रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिलेंगे आपको, फिफ्टी टेस्ट मिलेंगे, पीडीएफ नोट्स और ऑफलाइन वीडियोस डाउनलोड करने की फैसिलिटी। और लास्ट वन कि आपको यहाँ पर अगर सत्याधी शर्मा के ऐप को आप डाउनलोड करते हैं तो आपको माई कोर्स सेक्शन में जाकर फ्री टेस्ट जो है आप वहाँ से एक्सेस कर सकते हैं और उससे आप अपनी तैयारी को और भी क्रॉस चेक कर सकते हैं। तो आई होप हम जो क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं उनसे, जैसा कि मैं बोलती हूँ आते ही साथ कि इनसे आप कुछ सीखिए। क्या सीखेंगे कि VYPAM की गलतियां क्या होती हैं उनको तो ध्यान रखिएगा ही, साथ में अपनी गलतियों को भी ध्यान दीजिए कि हम कहाँ पर गलती कर रहे हैं, कौन से टॉपिक नहीं रिवाइज किए हैं जिसके कारण आसान से प्रश्न हम गलत कर रहे हैं। और फिजिक्स को बड़े बेसिक लेवल में हर एक टॉपिक के बारे में थोड़ा थोड़ा जानकारी, फैक्ट्स को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने की कोशिश करिए और बायो में थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिए क्योंकि निश्चित तौर पर ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और कुछ टॉपिक्स जैसे कि वर्गीकरण, इनसे डेली कुछ क्वेश्चन मिलते हैं तो इनके जीवों को देखते हुए इनको पढ़िएगा। तो ये है हमारी समझ या सीख जो कि हमने पेपर को सॉल्व करके इतने दिन से ऑब्जर्व की है। तो I hope आप ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते होंगे। और जाने से पहले एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक कर देना। तो ठीक है, फिर कुछ और प्रश्नों के साथ मिलते हैं कल। Thank you.